नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस video में मैं V S T power tiller की जो Cage wheel होता है वो उसका क्या काम होता है और कैसे उसका price वगैरह है, कैसे उसको बनवाना है और कहाँ से उसको लेना है, सारी चीज़ें के बारे में बताऊंगा। तो video में बने रहिए और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले ये होता है V S T one thirty five D I जो कि तेरह दशमलव पाँच इंची का Power tiller है और Rotavator के साथ में, और इसमें बहुत सारे अटैचमेंट जो है लगा जा सकता है। और इसके बारे में अगर डिटेल में आप जानना चाहते हो तो चैनल पे जो है बहुत सारे video ऑलरेडी मैंने डाल रखा है, तो जाके काइंडली चेक कर सकते हो उस video को। तो फिलहाल इस अभी इस video में जो है Cage wheel के बारे में बात करेंगे। तो Cage wheel जो लगता है दोस्तों वो बारिश के मौसम पे लगता है कि मानसून सीजन में जो खेती होता है उसके टाइम पर Cage wheel इस्तेमाल होता है, क्योंकि जो अगर रबड़ चका में, अगर इस चका में अगर आप खेती करने जाओगे तो इसमें बहुत सारा जो है मतलब कीचड़ चिप चिपक जाएगा और उसमें मतलब नहीं हो पाएगा, पकड़ नहीं बन पाएगा, इसलिए Cage wheel जो है इस्तेमाल होता है। और ट्रैक्टर में भी सेम चीज़ें इस्तेमाल होता है। तो ये Cage wheel की जो price है वो Power tiller के लिए मैं बता रहा हूँ, इस दोनों का price छः हज़ार पड़ा था, यानी कि छः हज़ार पड़ा था और मतलब कुछ बार्गेनिंग वगैरह होके वो लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ के करीबन जो है आया था। और ये Cage wheel हमने बनाया था, मतलब कोई रेडीमेड चीज़ नहीं है, और ये बना बनवा के मतलब सेल किया जाता है। तो अगर आप खुद बनाना चाहते हो तो कोई लेथ वगैरह में जाके मतलब सारा चीज़ें जो है इसको बता के वो बनवा सकते हैं, लेकिन इसको हर कोई बना नहीं पाएगा क्योंकि इसका एक अलाइनमेंट होता है, इस इसका भी अलाइनमेंट होता है, इसका अलाइनमेंट होता है, ये एक प्लेट होता है यहाँ पे होता है, और ये सारा चीज़ का ये सारे का अलाइनमेंट होता है। मतलब ऐसे नहीं कि इसे बनवा लोगे, ऐसे अगर बनवा लोगे तो Power tiller जो है इधर उधर मतलब लहरेगा। तो इस चीज़ें जो है बनवाने के बाद जो है इसमें ये सारा छोटे छोटे बिट्टो लगता है ताकि पकड़ जो है सही से बन पाए। और इस ये सारी चीज़ों को भी मतलब आ, सही से ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि ये अगर सही से नहीं लगेगा ना आ, मतलब एक डिस्टेंस हो जाएगा और एक उसमें से डिस्टेंस हो जाएगा, तो Power tiller क्या है एक तरफ जो है झुक के चलेगा। देखिए यहाँ पे एक नहीं है, देखो यहाँ पे एक है, वहाँ पे एक है, लेकिन इस बीचों बीच के जो है एक नहीं है क्योंकि वो मिसिंग हो चुका है। जब चला था Power tiller कहीं पे तो ये गिर गया था कहीं पे, तो उसको जो है अगली सीजन पे लगाने लगा के ही काम करना होगा, नहीं तो ये फिर दिक्कत देगा, मतलब नहीं चल पाएगा। जब चलेगा तो उस साइड पे नीचे गिर जाएगा। तो बस और ये दोनों अगर बनवाना चाहते हो तो कहीं से भी लेथ वगैरह पे बनवा सकते हो, लेकिन अच्छा सा लेथ होना चाहिए और अच्छा सा जो है होल्डिंग वगैरह होना चाहिए, क्योंकि अगर अच्छे से सही से होल्डिंग नहीं होगा तो ये ज़्यादातर चांसेस है कि टूट जाता है। मतलब कहीं से अगर एक एक पहिया भी टूट जाता है तो सारा पहिया जो है टूट जाएगा। और ये ज़्यादातर चांसेस होता है यहीं पे, नहीं तो यहीं पे, और नहीं तो ये निकल जाएगा, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें होता है इसमें इसके साथ। तो उस चीज़ों को जो है ध्यान रखना है आपको। और बाकी अगर आ, बारिश के मौसम के बाद जो है आपका जो मशीन जो है काम करना बंद हो जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है आपका सही से सब काम, तो उसको सही से जो है अच्छे पानी में वॉश कर लेना है और आपको जो है डीजल स्प्रे करना है, जैसे मैंने अभी किया। डीजल स्प्रे जो है आप घर पे भी कर सकते हो और कैसे कर सकते हो वो इस video में ऑलरेडी मैं बहुत सारे चैनल पे video जाके आप विजिट कर सकते हो।
बेसिकली डीजल स्प्रे करने के लिए जो है आपको मोबिल चाहिए, अच्छा सा मोबिल ले लेना, मतलब जो जला हुआ मोबिल मत लेना, क्योंकि जला हुआ मोबिल के साथ ये होता है कि वो जल्दी गिर जाता है नीचे। अगर आप अच्छे से मोबिल लोगे तो वो पकड़ बना के रखेगा। और मोबिल स्प्रे करने की प्लस पॉइंट ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा रस्टिंग चांसेस जो होता है वो कम हो जाएगा, मतलब रस्टिंग बहुत देर लगेगा, जल्दी नहीं लगेगा। और मोबिल स्प्रे मैंने जो है मोबिल स्प्रे करने के लिए आप जो है मोबिल पाँच सौ एम एल ले लेना। अगर पाँच सौ एम एल मोबिल लेते हो तो उसमें डेढ़ सौ एम एल या दो सौ एम एल जो है डीजल मिला लेना, तो उसको साथ अच्छे से मिक्स करके आप छोटा जो स्प्रे होता है तीस रुपये बीस रुपये लेता है, उसके साथ जो है आप मोबिल स्प्रे कर सकते हो। तो अगर मोबिल स्प्रे आप करोगे तो किसी तरह जो कुछ है इसी तरह आपको दिखेगा, मतलब अच्छा लगेगा और जो है रस्टिंग का चांसेस जो है वो बहुत ही एकदम से ख़त्म हो जाएगा, मतलब देर लगेगा। और अगर आपका बारिश का मौसम में जो है खेती का सीज़न जो है ख़त्म हो जाता है, एक बार मोबिल वगैरह और इंजन ऑयल वगैरह ये सारा चीज़ें जो है आपको भी चेक करना है। और जो फाल लगता है ना वो फाल को भी चेंज कर लेना है आपको, क्योंकि फाल के साथ अगर आप इसको रखोगे देखोगे सारी फाल जो है यहाँ पे चेंज हो सकता है, ऑलरेडी ऑलरेडी चेंज हो चुका है। तो सारी फाल अगर यहाँ पे रखोगे ना तो वो रस्टिंग आ जाएगा और बाद में अगर आप इसको खोल के दोबारा जो है मतलब दोबारा इस्तेमाल करोगे तो वो इस्तेमाल के लायक नहीं रहेगा। तो इसलिए सब सारा फाल जो है निकाल लेना है। और अभी ये तीन फाल जो है नहीं निकल रहा है, तो इसके लिए हम हमको कटर मशीन पे कट करना पड़ेगा इसको। तो देखिए दोस्तों सारी जो है मोबिल स्प्रे जो है, मोबिल डीजल स्प्रे जो है सारा हो चुका है। और हालांकि ये जो है इसमें आ, अलग से होगा, लेकिन ये जो है ये पका हुआ मोबिल यानी कि जला हुआ मोबिल इसमें लगेगा और इसमें जो है मतलब नया मोबिल लगा था। तो बस ये था कुछ बातें इस Cage wheel के बारे में और V S T one thirty five D I के बारे में, अल्ट्रा के बारे में। तो अगर कुछ चीज़ें आप पूछना चाहते हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।